Very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। बिहार दरोगा, BPSC, बिहार एस और BIHAR CONSTABLE, BIHAR SSC, जिस भी परीक्षा की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ जुड़िए सुबह के 6 बजे। जी हाँ दोस्तों, हम लेकर आते हैं रोज आपके लिए ये करंट अफेयर का सिनारियो, लेकिन आज का सिनारियो कुछ इंपॉर्टेंट है। जी हाँ दोस्तों, आज हम फिर से वो 50 प्रश्न लेकर आए हैं जो कि आपके आने वाली परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो चलिए लगाते हैं आज का सेट और देखते हैं कितने उत्तर आप सही कर पा रहे हैं, क्योंकि ये जो टेस्ट है आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में दिया जा रहा है। दोस्तों इससे पहले एक छोटा सा अपडेट देना चाहूंगा, आप हमारे साथ Unacademy पे जुड़ सकते हैं। जी हाँ, यहाँ पे डेली लाइव क्लासेस दी जा रही है, प्रैक्टिस सेशन चलाए जा रहे हैं, रिवीजन क्लासेस चलाई जा रही है आपकी परीक्षाओं के लिए। जी हाँ, आप हमारे साथ बिल्कुल फ्री में यहाँ पे जुड़ सकते हैं, Free Plan के साथ, जहां पे लगातार 300 से भी ज्यादा live classes, free mock test, तो 20,000 से भी ज्यादा प्रश्नोत्तर यहाँ पे आप तक हम साझा करेंगे। दोस्तों शाम को 8 बजे यहाँ पे टी ट्वेंटी का जो आपका टेस्ट होता है वो भी दिया जाता है, तो आप लोग अटेंड कर सकते हैं। जी हाँ, लेकिन फ्री में कैसे मिलेगा आपको, तो उसके लिए आपको यहाँ पे ज्वाइन करना होगा दोस्तों। जी हाँ, आ, मोबाइल पे अपने डाउनलोड कर लीजिएगा Unacademy का ये एप्लीकेशन, और इस एप्लीकेशन से आप सेट कीजिएगा गोल यहाँ पर BPSC. BPSC जैसे सेट कीजिएगा वैसे ही यहाँ पे एक अनलॉक करने का रेफरल कोड मांगेगा, तो ये आप रेफरल कोड यूज कर सकते हैं यहाँ पे jeet underscore E D U zero nine. जी हाँ, अगर आप इसका यूज करते हैं तो जैसे ही वैसे ही आपका यहाँ पे नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा रेफरल कोड के साथ, और फ्री में आप ये सारी क्लासेस दे सकते हैं जहां पे बिहार के टॉप एजुकेटर आपको एजुकेट करेंगे विद the 20,000 क्वेश्चनर, और लाइव वीडियो सेशन चलेगा, 20 मॉक टेस्ट होंगे यहाँ पर। जी हाँ, हर एक चीज मिलेगा आपको यहाँ पर। आप अलग-अलग फाउंडेशन बैचेस भी ज्वाइन कर सकते हैं, चाहे बिहार दरोगा हो, BPSC हो, चाहे इंग्लिश मीडियम से हो या आप या हिंदी मीडियम से हो, दोनों ही माध्यम से यहाँ पे आपको एजुकेट कराई जा रही है इंडिया के टॉप एजुकेटर के द्वारा। तो आप लोगों को क्या करना है, ज्वाइन करना है जल्दी से। जी हाँ, देरी नहीं कीजिएगा, जीत की तैयारी पक्की करने के लिए Unacademy के साथ आप जल्दी से ज्वाइन कीजिए। 60 दिन का कोर्स कंप्लीट करके दे रहे हैं यहाँ पे लोग, तो आप लोग भी ज्वाइन कीजिए, हो सकता है कि आपका इसमें भला, भला हो जाए। और सब्सक्रिप्शन लेना हो तो आपको जी हाँ BPSC के सेक्शन पे जाके सब्सक्रिप्शन वाले कोड पे आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप गेट सब्सक्रिप्शन करते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे 8,800 की जो फीस लग रही है 12 महीनों की, वो मात्र 7,920 रुपए मिल पाएगी अगर आप इस रेफरल कोड का यूज करते हैं, jeet underscore E D U zero nine. तो एक तो फ्री के लिए, और अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं उसके लिए भी सेम कोड यूज कीजिएगा, इंस्टेंट आपको इसका डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सिनारियो का, जहां पर हम लेकर आए हैं आपके लिए वो 50 प्रश्न जो कि आपकी परीक्षा में आपसे पूछे जा सकते हैं। दोस्तों ये रहा आज का पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, आंसर करेंगे। दोस्तों नवंबर में भारत में उड़ीसा तट पर Q R S A M missile प्रणाली का, प्रणाली, प्रणाली का परीक्षण किया गया है। तो ये Q R S A M में क्यू का मतलब क्या है?
एग्जैक्टली, अगर आप यहाँ पे उत्तर कर रहे हैं it's a D is the right answer. जी हाँ, इसका फुल फॉर्म क्या होता है एक्चुअली जान लीजिएगा। क्यू आर एस एम का quick reaction surface to air missile, quick reaction surface to air missile, ये ध्यान रखेंगे। क्यू फॉर क्विक होता है और आर फॉर तो सब समझ ही गए हैं, इसका फुल फॉर्म हमने बता दिया है। आंसर यहाँ पे हम डी कर लेंगे। सवाल नंबर चलते हैं दो की तरफ। हाल ही में देखिए, थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि चीजें आपको आराम से दिख सके और साफ साफ दिख सके। रोज सुबह का ये वीडियो देखना हमारे साथ नहीं भूलेंगे आप लोग, ठीक है। हाल ही में रामसर संरक्षण संधि के तहत महाराष्ट्र के किस झील को अंतरराष्ट्रीय महत्व के आर्द्र भूमि स्थल के रूप में चुना गया है? तो महाराष्ट्र से सवाल जुड़ा है, तो चूंकि देखिए मैं आपको सारे सीएम, गवर्नर और यहाँ पे कैपिटल सिटीज के नाम बता चुका हूं। यहाँ पे सीएम कौन है तो उद्धव ठाकरे हैं, याद रखेंगे। गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं, ये भी याद रखेंगे। कैपिटल तो मुंबई होती है। तो ये तीन तथ्य तो याद रखिएगा महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र का एक सबसे फेमस झील है दोस्तों लोनार झील, याद रखिएगा। A is the right answer, जो कि अंतर्राष्ट्रीय महत्व आर्द्रभूमि के स्थल से इसको चुना गया है। सवाल नंबर तीन पे चलते हैं। नवंबर 2020 में सौमित्र चटर्जी का निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से प्रसिद्ध व्यक्ति होते हैं? देखिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसलिए हर सवाल पे आपको यहाँ पे जवाब देना होगा। तो आप भी आंसर करेंगे और उसका जवाब भी देंगे। आप लोग आशा करते हैं कि सभी को यहाँ पे उत्तर सही करेंगे मेरे ख्याल से। अगर आप लोग को यहाँ पे वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा दोस्तों। सवाल यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, आंसर जरूर करेंगे दोस्तों। बिल्कुल, नवंबर 2020 की सौमित्र चटर्जी का निधन हो गया है। वो एक अभिनेता अभिनेता या सौमित्र चटर्जी एक अभिनेता है। आंसर हम डी कर लेंगे। चलिए दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर चलते हैं चार पे। प्रत्येक साल भारत में स्वतंत्र और जिम्मेदार पत्रकारिता के लिए चिन्हित करने के लिए किन दिन, किस दिन राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है? देखिए सिंपल सा सवाल है, राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर। जी हाँ दोस्तों, याद रखेंगे सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर को हर साल राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाते हैं दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा एक क्वेश्चन है मेरा आपसे, जी हाँ आप जरूर उसका कमेंट बॉक्स में कमेंट में कीजिएगा आंसर वहां पे कि इस बार जो पत्रकारिता के लिए अवार्ड दिया जाता है मैग्नस अवार्ड, यह किसको दिया गया है 2020 के लिए। सवाल नंबर पांच पे चलते हैं। नवंबर 2020 में रक्सर स्थलों को सूची में शामिल करना, शामिल की ठम झील किस राज्य में है? किट्ठम झील, किट्ठम झील है ये शायद, हाँ किट्ठम झील किस राज्य में है?
तो रक्सर स्थलों को सूची में शामिल किया गया। इसमें से किट्ठम झील है दोस्तों उत्तर प्रदेश में। चूंकि देखिए मामला यहाँ पे उत्तर प्रदेश से है और स्टैटिक जीके है ये दोस्तों, ध्यान रखेंगे, झील से रिलेटेड है जीके यहाँ पे। तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ होती है, याद रहेगा। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ हैं, ये भी याद रहेगा। और आनंदीबेन पटेल जो है, आनंदीबेन पटेल जो है ये यहाँ की भी मुख्य सॉरी गवर्नर होती हैं और मध्य प्रदेश की भी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर छह, हाल ही में किस मंत्रालय ने दिवाली के शुभ अवसर पर लोकल फॉर दिवाली की अभियान की है? चलिए ये कौन सा मंत्रालय है दोस्तों, लोकल फॉर दिवाली का शुभ आरंभ किया गया है। देखिए नवंबर से जुड़ा हुआ प्रश्न है सारा, ठीक है, ज्यादा पुराना भी नहीं है तो यहां से जुड़ेगा प्रश्न। केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय के जरिए यहाँ पे मेंशन किया गया। और मैं आपको कल टेस्ट में, जी हाँ, कल अगर आप लोग मॉक टेस्ट दिए थे BIHar SI का, उसमें बताया भी था कि हमारे केंद्रीय कपड़ा मंत्री अभी कौन है। तो आप लोग भी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और कमेंट कैसे करना, तो सिक्स का आंसर यहाँ पे बताइएगा कौन है कपड़ा मंत्री, ठीक है, वैसे आंसर करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, यहाँ नहीं। सवाल नंबर सेवन पे चलते हैं दोस्तों। 2020 के भौतिक नोबेल विजेता है प्रोफेसर एंड्रिया गेज। साथ में भारतीय खगोलविद ने 30 मीटर के टेलीस्कोप परियोजना के लिए एक सहयोग किया है। यह टीएमटी परियोजना किस स्थान पर स्थापित किया गया है? बिल्कुल यहाँ पे आंसर करेंगे it's a B, हवाई में। जी हाँ, आंसर बी कर लीजिएगा। ये टेस्ट है, सुबह सुबह आपका टेस्ट लेते हैं हम लोग करंट अफेयर से, तो आप लोगों को बताइए यहाँ पे आंसर करना जरूरी है ना, तो आंसर कीजिएगा। नवंबर 2020 में भारतीय विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगल, जी हाँ, मालदीव यात्रा के दौरान भारत और मालदीव के बीच कितने समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि देखिए इस सवाल यहाँ पे अगर मालदीव से बना है तो मालदीव के बारे में थोड़ा सा जानकारी देख लीजिएगा। यहाँ पे जो कैपिटल सिटी होती है दोस्तों माले है, और प्रेसिडेंट यहाँ के हैं इब्राहिम मोहम्मद इब्राहिम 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 है ना, इब्राहिम मोहम्मद सोली है, सोली है इनका नाम है, ठीक है, याद रखेंगे। अच्छा, यहाँ की जो कॉन्टिनेंट है ये एशिया कॉन्टिनेंट में आती है, ठीक है, जो मालदीव जो देश है, ठीक है। तो आपको क्या आंसर करना है यहाँ पे कि कितने समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं, तो आंसर यहाँ पे कर लेंगे चार समझौते हुए हैं भारत और मालदीव के बीच में। सवाल नंबर नौ पे चलते हैं। हाल ही में नवनिर्मित भारत और ऑस्ट्रेलिया, जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों, इससे क्वेश्चन जुड़ा हुआ मैं आपको बता चुका हूं, और ऑस्ट्रेलिया के बारे में आप हमें बताएंगे यहाँ पे दोस्तों। जी हाँ, आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया जल केंद्र ए I W C के नेतृत्व के किस भारतीय संस्थान का चयन किया गया है?
तो ये है दोस्तों आईआईटी, जी हाँ नोट कर सकते हैं गुवाहाटी, क्योंकि गुवाहाटी जो है ये असम में आता है दोस्तों। असम के सीएम कौन है? तो याद रखेंगे सर्बानंद सोनोवाल, ठीक है, क्या करेंगे? सर्बानंद सोनोवाल। यहाँ के गवर्नर कौन है दोस्तों, जल्दी से बता दीजिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। एग्जैक्टली जगदीश मुखी, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है, जगदीश मुखी। अच्छा, यहाँ के जो कैपिटल सिटी है वो कौन सी होती है? तो दीसपुर। क्या मैं सही हूं? तो उत्तर सही कीजिएगा, क्योंकि सवाल ऑस्ट्रेलिया से बना है तो ये भी ध्यान रखेंगे, ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल होता है कैनबरा। क्या मैं सही हूं? जी हाँ। और आप बताइए यहाँ पर कि यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम क्या है? एग्जैक्टली, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों स्कॉट मॉरिसन, ठीक है। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दस पे। नवंबर 2020 में दुनिया का पहला सिक्स जी प्रयोग उपग्रह लॉन्च करने वाला पहला देश। देखिए फाइव जी तो चाइना ने किया था, ठीक है, अब सिक्स जी का भी प्रयोग चाइना ने कर लिया है। आंसर हम यहाँ पे ए कर लेंगे दोस्तों, इज द राइट आंसर. नवंबर में ही ये पहला परीक्षण किया गया है और इसको उपग्रह के लॉन्च करने का पहला देश बना है चाइना। दोस्तों सवाल अगर चाइना से है तो रेनिन भी यहाँ की करेंसी होती है दोस्तों, याद रखेंगे। कैपिटल सिटी यहाँ की बीजिंग होती है, आप लोगों को मैं बता चुका हूँ। और आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे who is the president of China, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। रेलवे द्वारा किस शहर में कचरे से ऊर्जा उत्पादन करने वाले देश में पहले सरकारी संयंत्र की स्थापना की गई है? पहले पहले सरकारी संयंत्र है दोस्तों किस शहर में कचरा से ऊर्जा प्राप्त करता है, कचरा से ऊर्जा प्राप्त करता है। तो देखिए वैसे तो अब बहुत सारे करने वाले हो गए हैं शहर राज्य यहाँ पे, लेकिन रेलवे के द्वारा, तो रेलवे के द्वारा भुवनेश्वर कीजिएगा दोस्तों, जो कि उड़ीसा का कैपिटल सिटी होता है, ठीक है। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, याद रखेंगे। अच्छा, यहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है? यहाँ के गवर्नर कौन है? तो प्रोफेसर गणेशी लाल, ला, लाल है ये गणेशी लाल, याद रखेंगे ना, याद रखिएगा। सवाल नंबर ट्वेल्व, टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले देश के पहले गेंदबाज। देखिए आंसर करेंगे, टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले, जी हाँ, ये पहले लेने वाले देश के पहले गेंदबाज कौन है ये? भाई आंसर कर लेंगे डेवन ब्रावो। जी हाँ, वेस्ट इंडीज की तरफ से खेलते हैं, लेकिन टी ट्वेंटी क्रिकेट में इन्होंने 500 विकेट लेकर एक कीर्तिमान अपना बना लिया है। सवाल नंबर तेरह पे चलते हैं। भारतीय सेना में पहली महिला एडवोकेट जज कौन बनी है?
जी हाँ, आंसर कर लेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। ये आज आपका टेस्ट नंबर 24 है। जी हाँ, और आज है फ्राइडे, चूंकि वीकेंड तो कल सैटरडे से होगा, तो कल भी मिलेगा आपको 50 क्वेश्चन का सिनारियो जो कि टेस्ट के तौर पे आपसे पूछा जाएगा, इसलिए ध्यान जरूर रखेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आंसर करेंगे जेम्स शर्मा नाम है इनका, A is the right answer, जो कि भारतीय सेना में ये पहली महिला है जो कि एडवोकेट जज बनी है। सवाल नंबर 14, हाल ही में किस तूफान ने अमेरिका के लुसियाना, लुसियान एक्चुअली लुसियान और टेक्सास राज्यों में तबाही मचा दी है? हाल ही में किस तूफान ने, तो अमेरिका में एक तूफान आया हुआ है दोस्तों, नवंबर महीने में भी आया था, दिसंबर तक भी इसका असर देखा था, ध्यान रखेंगे ये था Laura. C is the right answer. America का कैपिटल सिटी होता है वॉशिंगटन डीसी, याद होगा आप लोग को। यहाँ के अभी प्रेसिडेंट कौन है? जी हाँ, जो अब आप लोग बता दीजिए कौन है ये, ठीक है, इतना तो मैं हिंट कर ही दिया हूँ, ठीक है, जो बाइडेन, ठीक है। और यहाँ के दोस्तों करेंसी होती है अमेरिकन डॉलर, ठीक है। सवाल नंबर पंद्रह, नौवें अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे। जी हाँ, कहाँ किया गया भाई यहाँ पे? तो याद रखेंगे कोलकाता में किया गया। C is the right answer. नवा ये अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव, चूंकि सवाल कोलकाता से है, यानी कि वेस्ट बंगाल की कैपिटल सिटी होती है कलकत्ता। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, ये भी आपको याद रखना होगा। चूंकि मैं देखिए आपको ये सारे तथ्य जो स्टैटिक पार्ट है आपके मुख्यमंत्री, गवर्नर और राजधानी का, इसलिए बताता हूँ ताकि चीजें आपको याद रह सके और आप कहीं भी इसको भूले नहीं, है ना। जब भी आपसे पूछा जाए तो बताएं फटाक से यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक नंबर का जरूर आता है एग्जाम में। और यहाँ के गवर्नर कौन है? जगदीप धनखड़, ठीक है। सवाल नंबर सोलह, उनतीसवें सरस्वती सम्मान 2020 से प्रसिद्ध लेखक वासुदेव मोही को सम्मानित किया गया, ये किस भाषा के लेखक हैं? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों, किस भाषा में ये लिखा गया था उनतीसवां, जी हाँ, सरस्वती सम्मान 2020। तो ये ध्यान रखिएगा सिंधी भाषा के ये क्या है, तो लेखक हैं, याद रखिएगा B is the right answer, Sindhi भाषा, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर सत्रह, ऑस्ट्रेलिया ओपन 2020 के पुरुष एकल का खिताब सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने किसके हराकर जीता है? तो ये सवाल मैं बता चुका हूं, इसलिए आंसर जल्दी से करेंगे इसका। नोवाक जोकोविच ने 2020 में ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीता है, ठीक है, किसको हराकर? तो डोमिनिक थिएम को हराया था इन्होंने ना। आंसर सी कर लेंगे यहाँ पे, ओके। चलिए, तो ऑस्ट्रेलिया के बारे में तो आपको तथ्य बता ही दिया है, चलिए ध्यान रखेंगे यहाँ पर। सवाल नंबर 18 पे चलते हैं। हाल ही में पेटा इंडिया ने किस पर्सन ऑफ द ईयर चुना है? किसे चुना है भाई person of the year? PETA India ने। जल्दी से आंसर करेंगे।
बिल्कुल ये है बॉलीवुड के एक अभिनेता जिनका नाम है जॉन अब्राहम। जी हाँ, बी उत्तर कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत जगह सोनू सूद देकर आपको कंफ्यूज किया जाएगा एग्जाम में, क्योंकि बहुत सारे अवार्ड इनको मिले हैं कोविड नाइन्टीन के दौरान, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, इस पे कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। जॉन अब्राहम को मिला है पेटा इंडिया का person of the year award. सवाल नंबर 19 दोस्तों, किस देश ने mother of bomb, mother of all bomb का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? किस देश ने किया भाई? यहाँ पर जल्दी से आंसर कर लेंगे, मदर ऑफ ऑल बम, ठीक है, तो चाइना। जी हाँ दोस्तों, आंसर कर लेंगे D is the China cap. जी हाँ, इसके बारे में भी तथ्य मैं बता चुका हूँ आपको। सवाल नंबर 20 दोस्तों, मुंबई की आरोही पंडित किस महासागर में ऊपर उड़ान भरने वाली दुनिया की पहली महिला पायलट बन गई हैं? बिल्कुल आंसर कर लेंगे दोस्तों, इट्स अ सी, अटलांटिक महासागर। C is the correct answer. सवाल नंबर 21, अब्दुल्ला हमदोक हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? अब्दुल्ला हमदोक जो कि हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पर फटाफट आंसर कीजिएगा तो सभी उत्तर सही सही मिलेंगे आपको। Exactly Sudan is the right answer, note कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पे सूडान की कैपिटल सिटी क्या होती है दोस्तों? याद रखेंगे खार्तूम। क्या होती है? खार्तूम, याद रखेंगे ना। और यहाँ की करेंसी तो पाउंड होती है, ये आप ध्यान रखेंगे, और वो सूडानी पाउंड होती है, ध्यान रखिएगा। और आपको बता दें कि यहाँ के प्राइम मिनिस्टर तो यहाँ पे मैंने बताया अब्दुल्ला हमदोक, ठीक है। सवाल नंबर चलते हैं 22 की तरफ। किस राज्य के विधानसभा पेपरलेस होने के लिए ई विधान परियोजना को काम कर रही है, पर काम कर रही है, ई विधान पर काम कर रही है भाई। देखिए ये राज्य है अपना केरल, देखिए ध्यान दीजिएगा, आंसर क्या हो जाएगा? Kerala is the right answer. अब देखिए केरल से सवाल जरूर बनेगा। तिरुवनंतपुरम यहाँ की कैपिटल सिटी होती है, होती है भाई बिल्कुल। और आपको यहाँ के जो आरिफ मोहम्मद खान है, आरिफ मोहम्मद खान है यहाँ के गवर्नर हैं। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे जो पिनरई विजयन है, पिनरई विजयन है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। ये तीनों चीज ध्यान रखेंगे यहाँ पर। सवाल नंबर चलते हैं 23 पे दोस्तों, कृषि भूमि को लीज पर देने की नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो ये बना है दोस्तों Uttarakhand. B is the right answer, Uttarakhand is the right answer. Note कर लीजिएगा दोस्तों, ये सारे सवाल इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, जो कि आपके प्रतियोगिता दर्पण एडुटेरिया से लिए गए ये सारे प्रश्न, स्पीडी से लिए गए, स्ट्रेटेजी के, ये कॉम्बिनेशन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू का, तो इसको जरूर देखा करें डेली आप लोग, कम से कम 50, 25 और 100 क्वेश्चन, तीन सेट में दे रहा हूं आपको, 25, 50 और 100 का, तो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा हमारे साथ। तो उत्तराखंड की राजधानी देहरादून है, बेबी रानी मौर्य। जी हाँ दोस्तों, ये देहरादून याद रखेंगे, देहरादून है। और बेबी रानी मौर्य यहाँ की क्या है, तो गवर्नर हैं।
बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों यहाँ पे बेबी रानी मौर्य। और यहाँ के जो दोस्तों त्रिवेंद्र सिंह रावत जो है ये मुख्यमंत्री हैं, त्रिवेंद्र सिंह रावत, ठीक है। ये आपको लिख दे रहा हूँ शॉर्ट में, आप लोग इसको नोट कर लिया करें, वीडियो सुनिएगा तो समझ में ज्यादा आएगा। चलिए सवाल नंबर 24, तमिलनाडु की राजकीय यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री मोदी जी ने चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम निम्नलिखित में से किस नेता के नाम पर रखा है? तो राजकीय यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री मोदी जी ने चेन्नई सेंट्रल रेलवे का नाम बदलने का प्रयास किया, तो यहाँ पे आंसर करेंगे 24 का उत्तर M G Ramachandran, M G Ramachandran, C is the correct answer, C is the correct answer. देखिए तमिलनाडु की राजधानी होती है चेन्नई, आप सभी को पता है तमिलनाडु की राजधानी होती है दोस्तों चेन्नई। और यहाँ पे बनवारी लाल पुरोहित, बनवारी लाल पुरोहित, ये सारे तथ्य मैं पूछूंगा कभी भी आपसे। बनवारी लाल पुरोहित जो कि यहाँ के क्या होते हैं, गवर्नर होते हैं, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों यहाँ पे। और क्या जो क्या सीएम कौन है, तो ई के पलनीस्वामी, यानी कि इड्डे इड्डेपड्डी, जी हाँ इड्डेपड्डी पलनीस्वामी। ओके, सवाल नंबर 25 दोस्तों, भारत सरकार ने किसे भारतीय एयरलाइंस को 100% हिस्सेदारी बेचने का फैसला ले लिया है? तो ये है एयर इंडिया को बेच दिया है दोस्तों भारत सरकार ने यहाँ पे, ठीक है। एक सरकारी कंपनी हुआ करती थी भारतीय एयरलाइंस, जो कि अब जो है 100% की हिस्सेदारी इसकी बिक चुकी है। सवाल नंबर 26, विश्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार विदेशों में स्वप्रोषित धन प्राप्ति में भारत का स्थान क्या है? आंसर कर लेंगे दोस्तों ऊपर से प्रथम, जी हाँ टॉप से क्या है दोस्तों, यहाँ पर एक नंबर पे है, फर्स्ट नंबर पे है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आंसर करेंगे 27, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार किस राज्य की ग्रेफाइट का सर्वाधिक भंडार है? भाई किस राज्य में है ये बताना है यहाँ पर, किस राज्य में सबसे ज्यादा ग्रेफाइट पाया जाता है इन चार ऑप्शन में से। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे, एक्चुअली जो सबसे ज्यादा ग्रेफाइट तो इसे झारखंड में भी पाया जाता है, लेकिन इन चार ऑप्शन में से बताना है आपको। बिल्कुल यहाँ पे ध्यान रखेंगे दोस्तों, Arunachal Pradesh is the right answer, Arunachal Pradesh is the right answer. जी हाँ दोस्तों, आंसर डी कर लेंगे। ईटानगर जो होता है दोस्तों यहाँ का कैपिटल सिटी होता है, जी हाँ ईटानगर। और यहाँ पे बीडी मिश्रा जो है, बीडी मिश्रा जो है दोस्तों यहाँ के क्या होते हैं, तो यहाँ के गवर्नर होते हैं। और पेमा खांडू, पेमा खांडू जो है यहाँ के क्या होते हैं, तो वो होते हैं सीएम, लिख लीजिएगा। सवाल नंबर 28, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी एक नए 20 रुपए के नोट के पीछे किसका चित्र अंकित है? देखिए सवाल 28 भी इंपॉर्टेंट है। एलोरा की गुफाएं, D is the right answer, note कर लेंगे। 20 रुपए के नोट के पीछे किसका चित्र अंकित है, तो एलोरा की गुफाओं का। भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई का मुख्यालय दोस्तों मुंबई होता है, ये ध्यान रखेंगे। यहाँ के जो गवर्नर हैं आरबीआई के वो कौन है, तो श्री शक्तिकांत दास।
सवाल नंबर चलते हैं उनतीस पे। इंद्र नेवी इंद्र नेवी नौसेना अभ्यास भारत किस देश के साथ करता है? इंद्र और नेवी, देखिए नाम से पकड़ने का प्रयास करेंगे, वैसे तो यहाँ पे नहीं पकड़ पाएंगे, आप इसको रशिया आंसर कर लीजिएगा, C is the right answer. Russia के साथ ये नौसेना अभ्यास है, नौसेना अभ्यास, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चूंकि देखिए यहाँ पे एक सवाल आपसे पूछूंगा, रशिया के प्रेसिडेंट कौन है? जल्दी से आंसर करेंगे। Who is the president of Russia? बिल्कुल वलमदीर, वलमदीर पुतिन, लिख लीजिएगा, अगर स्पेलिंग गलत है तो सुधार लीजिएगा, व्लादिमीर पुतिन। सवाल नंबर तीस दोस्तों, science and the applied research alliance and the sports यानी कि सरस केंद्र की स्थापना किस मंत्रालय के अंतर्गत की गई? तो ये सरस जो है ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा इसका ये अंतर्गत क्या किया गया, स्थापना किया गया। दोस्तों मेरा सवाल रहेगा कि who is the minister of science and development and the technology department. Answer A का जरूर कीजिएगा आप लोग, तीस का यहाँ पे उत्तर करेंगे जरूर, ठीक है। सवाल नंबर इकतीस दोस्तों, जंगली जानवरों की प्रवासी प्रजातियों पर सम्मेलन सीएमएस कॉप थर्टीन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कॉप थर्टीन का देखिए आयोजन किया जा रहा है दोस्तों गुजरात में। आंसर डी कर लीजिएगा। गुजरात के सीएम कौन है? विजय रूपानी, याद रखेंगे दोस्तों, विजय रूपानी। यहाँ के गवर्नर कौन है दोस्तों? गुजरात के गवर्नर कौन है? तो आचार्य, आचार्य देवव्रत, ठीक है। और कैपिटल सिटी तो ये होता है दोस्तों गांधीनगर, गांधीनगर, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर बत्तीस, बाफ्टा 2020 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म अवार्ड मिला है? बाफ्टा 2020 में किसे सर्वश्रेष्ठ अवार्ड दिया गया? तो याद रखेंगे आंसर ए हो जाएगा। फिल्म का नाम है ये उन्नीस सौ सत्रह, ये फिल्म जरूर देखिएगा, जो कि बाफ्टा फिल्म फेस्टिवल में 2020 का सर्वश्रेष्ठ फिल्म अवार्ड इसको दिया गया है। सवाल नंबर तैंतीस, हाल ही में किसे Mathrubhumi book of the year award से सम्मानित किया गया है? जी हाँ दोस्तों, हाल ही में किसे Mathrubhumi book of the year award से सम्मानित किया गया है? तो नाम है इनका Mathrubhumi book of the year से सम्मानित किया गया है विनोद शुक्ला को। B is the right answer. Static GK यार देखिए, स्टैटिक जीके का मिश्रण किया गया है यहाँ पे आप लोगों के इस करंट अफेयर के सिनारियो में, जहां पे हम लोग आज पूरे देखिए अभी तक हम लोग पीछे अगर देखें पूरे साल का जो करंट अफेयर कवर कर रहे हैं, सितंबर का सिनारियो चल रहा है उधर, ठीक, और इधर जो है सिनारियो चल रहा है जनवरी का भी। तो कल और परसों और परसों के पिछले एक दिन जनवरी के तीन वीडियो दिए दिया है मैंने दो हज़ार इक्कीस से रिलेटेड, वो तीनों लगातार पीछे का, आज से जो पीछे का वीडियो होगा वो तीनों जनवरी दो हज़ार इक्कीस का वीडियो है, ध्यान से देख लीजिएगा उसको। और ये जो वीडियो है ये मिश्रित वीडियो बनाया गया है, ठीक है, पीडी, स्पीडी और इडुटेरिया के मिश्रण से बना है, ठीक है। तो ये सेट भी कह सकते हैं इडुटेरिया का है बिल्कुल, और वहां से भी क्वेश्चन मिलता जुलता था तो मैंने इसको सेट बना दिया है। आंसर यहाँ पे विनोद शुक्ला कर लेंगे। सवाल नंबर 34, साथी पहल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? जल्दी से आंसर कर लेंगे। साथी पहल, बिल्कुल ये भी विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग से है। आंसर हम यहाँ पे डी कर लेंगे, ठीक है। सवाल नंबर 35, चमन परियोजना भारत में किस क्षेत्र में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के उपयोग में का उदाहरण है? चमन परियोजना, देखिए चमन परियोजना अगर हम बात करें तो ये फेमस होता है बागवानी के लिए। किसके लिए? तो बागवानी के लिए, याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, आंसर ए कर लीजिएगा यहाँ पर। ओके, सवाल नंबर 36 पे चलते हैं। स्पिन पोर्टल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? स्पिन पोर्टल का संबंध है दोस्तों यहाँ पे सौर छत के ऊर्जा से। A is the correct answer. ये दोस्तों स्पिन पोर्टल का संबंध किससे है? तो ए सौर के छत ऊर्जा से, ठीक है। सवाल नंबर 37, हाल ही में भारतीय चुनाव आयोग ने जननायक जनता पार्टी को किस पार्टी के रूप में मान्यता दी है? आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे, इसका नाम है राज्य पार्टी। जी हाँ दोस्तों, याद रखेंगे आप, इसको बताना है कि इसके नेता प्रमुख कौन है, ठीक है, जल्दी से बताइएगा कमेंट बॉक्स में। सवाल नंबर चलते हैं 38 पे, हाल ही में किस देश ने 100 भाषाएं बोलने वाले समझने वाली एक रोबोट को विकसित किया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों, किस देश ने किया है यहाँ पर, इसका नाम बताएंगे आप लोग। बिल्कुल, हाल ही में किस देश ने 100 भाषाएं बोलने वाला और समझने वाला एक रोबोट को विकसित किया है? ईरान ने, ठीक है, Iran is the right answer. Note कर लेंगे दोस्तों आप लोग यहाँ पर, क्योंकि ईरान के प्रेसिडेंट कौन है जल्दी से बताएंगे आप लोग। ईरान के प्रेसिडेंट है दोस्तों हसन रूहानी। कौन है दोस्तों? हसन रूहानी, ये आप याद रखेंगे। अच्छा, यहाँ के जो कैपिटल होती है वो है तेहरान, ठीक है, याद रखेंगे। और यहाँ पे जो दोस्तों सुप्रीम लीडर होते हैं ना, वो अली खेमनी है, याद रखिएगा उनका नाम। अच्छा, ईरान की करेंसी क्या है ये हमें आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। हर सवाल के साथ उसका उत्तर देना है। जैसे कि 38 का क्वेश्चन पूछा तो 38 का आंसर यहाँ पे दीजिएगा, ईरान की करेंसी कौन सी होती है, ठीक है। सवाल नंबर 39, हाल ही में दुनिया के पहले इलेक्ट्रॉनिक वाणिज्य विमान का सफल परीक्षण कहाँ किया गया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, जल्दी से आंसर करेंगे। I think मुझे लगता है कि आप लोग सही उत्तर करेंगे यहाँ पे। हाल ही में दुनिया के पहले इलेक्ट्रॉनिक वाणिज्य विमान का सफल परीक्षण किया गया दोस्तों कनाडा में। जी हाँ दोस्तों, आंसर डी कर लेंगे, क्योंकि देखिए कनाडा का जो प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है, क्राइम, कनाडा में प्राइम मिनिस्टर होते हैं जस्टिन ट्रूडो।
जस्टिन ट्रूडियो, ठीक है। तो ये है यहाँ के प्रधानमंत्री। और कैपिटल क्या है इसका दोस्तों? कैपिटल कनाडा का तो ओटावा, ये आपको बता चुका हूं मैं, ठीक है ना। ध्यान रखेंगे यहाँ जो करेंसी होती है वो होती है डॉलर, और वो कैनेडियन डॉलर होती है, ठीक है ना। सवाल नंबर फोर्टी, हाल ही में क्यूआर कोड लगाने वाला देश पहला नेशनल पार्क वन बिहार किस राज्य में है? क्यूआर कोड लगाने वाला देश का पहला national park one Bihar. Answer कर लेंगे दोस्तों यहाँ पर 40 का उत्तर मध्य प्रदेश में है, B is the right answer, ठीक है। क्यूआर कोड से यहाँ पे नेशनल पार्क के वृक्षों को भी संबोधित किया गया है। मध्य प्रदेश की राजधानी दोस्तों भोपाल होती है, याद रखेंगे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान होते हैं, ये भी आप याद रखेंगे। मध्य प्रदेश की गवर्नर आनंदीबेन पटेल होती हैं। सवाल नंबर 41, किस देश के वैज्ञानिक ने जीपीएस का इस्तेमाल किए बिना पहला रोबोट बनाया है? आंसर करेंगे 41 का, जल्दी से आंसर कर लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर किस देश ने, जी हाँ, यहाँ पे किस देश ने जीपीएस का इस्तेमाल किए बिना रोबोट को बना दिया है? तो 41 का आंसर कर लीजिएगा France is the right answer, B is the correct answer. क्योंकि फ्रांस के प्रेसिडेंट का नाम बता सकते हैं आप लोग यहाँ पे, क्योंकि देखिए मैं जो तथ्य बता रहा हूँ ना आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और ये सब मैं आपसे भी कभी पूछूंगा। तो इमैनुअल मैक्रोन इनका नाम है, इमैनुअल मैक्रोन, याद रखिएगा दोस्तों, मैक्रोन है ना। और यहाँ की जो कैपिटल सिटी होती है वो दोस्तों पेरिस होती है, ये लिख लीजिएगा आप लोग। और करेंसी आप लोग नीचे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, what is the currency of France, ठीक है, जरूर बताइएगा। याद रखो यहाँ पे सवाल के साथ साथ आंसर देना है। महिला राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप 2020 किसने जीता है? महिला राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप का अवार्ड जीता है दोस्तों विद्या पिल्लई ने। जी हाँ, आंसर ए कर लेंगे, is the right answer. Static GK है, खेल जगत से सवाल जरूर रहते हैं आपके परीक्षाओं में, इसलिए स्टार मार्क जरूर लगा लीजिएगा इसको। सवाल नंबर 43, नई घोषणा के अनुसार किस नदी के नीचे भारत का पहला फोर लेन सुरंग बनाया जाएगा? तो पहला फोर लेन सुरंग बनेगा भाई मेरे ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर। D is the right answer, note कर लेंगे। दोस्तों एक सवाल मेरा आपसे, चूंकि मैं बहुत बार बता चुका हूं आप लोगों को, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल कहां पर है? ठीक है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे आप लोग। और ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जाना जाता है बांग्लादेश में?
जल्दी से बताएंगे आप लोग यहाँ पे, मुझे आशा है कि आप लोग सही उत्तर देंगे। सवाल नंबर 44, वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट 2020 के अनुसार किस देश में प्रवासियों की संख्या सबसे अधिक है? भाई ये बता चुके हैं हम लोग क्वेश्चन आपको, अमेरिका में है। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका में है सबसे ज्यादा माइग्रेशन, यानी कि रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि प्रवासी जो दूसरे देशों से आकर वहां पे बसे हैं, ठीक है, जॉब करते हैं, विजिट करने गए हैं या रहने गए हैं, उसके अनुसार। War memorial for animal, war memorial for animal जो देश का पहला स्मारक होगा वो कहाँ खोला जाएगा? तो दह, ये शहर है दोस्तों उत्तर प्रदेश का मेरठ। उत्तर प्रदेश के इस बारे में मैंने तथ्य बता ही दिया है, ध्यान रखेंगे। वॉर मेमोरियल ऑफ एनिमल जो देश का पहला स्मारक होगा उत्तर प्रदेश के मेरठ शहर में खोला जाएगा। किस राज्य में इकहत्तरवें गणतंत्र पर शिव भोजन और योजना लॉन्च किया जाएगा, जिसके अंतर्गत करीब दोस्तों यहाँ पे दस रुपए में भोजन उपलब्ध भी कराया जाएगा। इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर देखिए महाराष्ट्र, बिल्कुल उत्तर सही किए हैं आप लोग यहाँ पर अगर उत्तर कर रहे हैं तो Maharashtra is the right answer. Maharashtra के बारे में तथ्य भी बता दिया हमने। 47, निम्नलिखित में से किसने coffee table book Bapu the unforgettable ये लॉन्च किया दोस्तों? एक कॉफी टेबल बुक इसका नाम है, ठीक है, बापू द अनफॉरगेटेबल, तो ये किसने लॉन्च किया है दोस्तों? तो ये दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं दोस्तों मनीष सिसोदिया, याद रखेंगे, C is the right answer, क्योंकि ये, अ, जो है यहाँ के सीएम है, डिप्टी सीएम है, ये ध्यान रखेंगे। तो यहाँ के सीएम कौन है? तो सीएम है अरविंद केजरीवाल। और यहाँ के, अ, गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, चूंकि दिल्ली एक केंद्र शासित राज्य है, ये है अनिल बैजल, ठीक है। तो ये तीन तथ्य आप याद रखेंगे। सवाल नंबर 48, विष्णु शिवराज पांडियन ने हाल ही में किस खेल में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है? दोस्तों यहाँ पे आंसर जल्दी से कर लेंगे। विष्णु शिवराज पांडियन ने हाल ही में किस खेल में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है? तो याद रखिएगा इट्स डी, शूटिंग के लिए, ठीक है दोस्तों, याद रखेंगे शूटिंग के लिए ये जीता है। वो फिल्म वाली शूटिंग नहीं, ये फायरिंग वाली शूटिंग, ठीक है। सवाल नंबर 49, हाल ही में 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस 2020 मनाया गया, जिसका थीम क्या था? तो देखिए ये 5 सितंबर को भारत में शिक्षक दिवस मनाया जाता है, लेकिन 5 अक्टूबर को पूरे विश्व भर में शिक्षक दिवस मनाया जाता है, जिसका थीम था दोस्तों यहाँ पे कि teacher leading the crisis remaining the future, ठीक है, रिमेनिंग द फ्यूचर, ठीक है। ये साल का थीम था 2020 का, क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन के दौरान इसको, इस थीम को यहाँ पे बनाया गया है। सवाल नंबर 50, भारत के किस राज्य में दुनिया की सबसे लंबी हाईवे अटल टनल, जिसे समुद्र तल से 10,000 फीट की ऊंचाई पर बनाया गया है?
बिल्कुल Himachal Pradesh is the right answer दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। हिमाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ होती है दोस्तों? बिल्कुल हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला होती है और शिमला लिख लीजिएगा यहाँ पर इसकी राजधानी। और बांद्रू जो है यहाँ पे दत्तात्रेय, बांदरू दत्तात्रेय यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है। और जयराम ठाकुर यहाँ के सीएम होते हैं। तो दोस्तों आज के इस पूरे सिनारियो में हमने आपको 50 प्रश्न दिए, टॉप 50 करंट अफेयर, जो कि आपके आने वाले परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। और ऐसे प्रश्न का सिनारियो हम लेकर आ रहे हैं डेली आप लोग के लिए, जहां पे तीन सेट दिए जा रहे हैं, एक तो 25 क्वेश्चन का, एक 50 क्वेश्चन का जो कि वीकेंड पे होता है ये, ठीक है। तो फ्राइडे है तो वीकेंड के जरिए मैंने इसको रखा है आज यहाँ पे, और 100 क्वेश्चन का सिनारियो जो कि पूरे महीने का ये सार होता है। तो आप लोग इन तीनों वीडियोस को करंट अफेयर के सुबह छह बजे की क्लास में देखना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। अब मिलेंगे आपसे 11 बजे, जहां पर बिहार कांस्टेबल के रिगार्डिंग कुछ क्लासेस तैयार हैं वो आप तक पहुंचाने के लिए, तो इस टेस्ट को भी जरूर अटेंड करेंगे। फिर शाम को 8 बजे मिलेंगे बिहार दरोगा BPSC के इस टेस्ट में, और BPSC का एक अलग से आपको टेस्ट दिया जाएगा, टॉप 50 क्वेश्चन का कराया जाएगा। जी हाँ, सिक्सटी सेवेंथ BPSC के रिगार्डिंग क्लासेस आपकी जल्द ही शुरू कर दी जाएंगी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।